हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे channel competition classes with AK पर। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित टॉप हंड्रेड mcq, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो इस हंड्रेड mcq को हमने दो भागों में बांट दिया है। पहला वीडियो आज करेंगे और अगला वीडियो हम कल करेंगे, जिसमें हम पचास प्रश्न और करेंगे, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन करेंगे हम इसमें। तो पहले वीडियो में आज हम पचास प्रश्नों पर बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो शुरू करने से प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा शुरू करने से पहले, और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जय हिंद नारे की शुरुआत किसने की थी? दरअसल जय हिंद नारा जो है इसका क्लोजली रिलेटेड है ये हमारे सुभाष चंद्र बोस जी से, लेकिन सुभाष चंद्र बोस इसका आंसर नहीं होगा। कहीं कहीं सुभाष चंद्र बोस भी मिल जाएगा, लेकिन इसका अगर सही आंसर आप ढूंढेंगे तो ये मिलेगा चेम्बा कर्मण पिल्लई। इन्होंने पहली बार इस नारे का इस्तेमाल किया था। अगला हो जाएगा, गांधी जी ने सत्याग्रह की कला को अभ्यास के रूप में कहाँ सीखा था? तो ये इन्होंने सीखा था दक्षिण अफ्रीका में। डी विकल्प सही हो जाएगा। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक जो था इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1825 में ए ओ ह्यूम द्वारा की गई तो उस समय जो भारत का वायसराय था वो था हमारा डफरिन, लॉर्ड डफरिन। डी विकल्प सही हो जाएगा। संपूर्ण क्रांति की संकल्पना किसने दी थी? संपूर्ण क्रांति की संकल्पना जो दी थी हमारे जो थे जयप्रकाश नारायण जी ने दी थी। तो पांचवें का हो जाएगा डी विकल्प सही। मुस्लिम लीग ने भारत का विभाजन पहली बार कब मांगा था? मुस्लिम लीग ने 1940 में पहली बार डिमांड की थी कि वो कि वो अलग अपना मुस्लिम राष्ट्र बनाना चाहता है। तो सी विकल्प सही हो जाएगा। कैबिनेट मिशन का नेता निम्नलिखित में से कौन था? नेता का मतलब नेतृत्वकर्ता यानी अध्यक्ष, यानी कौन था उसका मुखिया? तो ये जो मुखिया था इसका सर पैथिक लॉरेंस था। डी विकल्प सही हो जाएगा, सातवें का डी। अगला है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग किया था? तो पहली बार उन्होंने गुजरात में अहमदाबाद हड़ताल, जो मिल की हड़ताल थी, वहाँ पे ये पहली बार भूख हड़ताल की थी। मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? मंगल पांडे जो हैं वो कहाँ से जुड़े हुए हैं? वो बैरकपुर छावनी से जुड़े हुए हैं। सी विकल्प सही हो जाएगा।
इंडियन नेशनल कांग्रेस का बंटवारा मध्यम मार्गी और चरमपंथी वर्गों में किस वर्ष हुआ था? दरअसल राष्ट्रीय आंदोलन की उग्रता के साथ साथ कांग्रेस के उदारवादी नेता कौन थे? जैसे दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, ये कौन थे? उदारवादी थे। और उग्रवादी लाल बाल पाल, जिसे हम कहते हैं लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, लोकमान्य तिलक, इनके बीच मतभेद होने के बाद नाइनटीन ज़ीरो सेवन उन्नीस सौ सात में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दो उदारवादी और उग्रवादी गुटों में बट गया था। तो इसका विकल्प हो जाएगा ए। खान अब्दुल गफ्फार खान ने उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में शक्तिशाली अहिंसक आंदोलन चलाया, जिसे किसके रूप में जाना जाता है? ये खुदाई खिदमतगार के रूप में जाना जाता है। ये विकल्प सही हो जाएगा। कांग्रेस द्वारा पारित पूर्ण स्वराज उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर अधिवेशन हुआ था कि संघर्ष के प्रस्तावना के बाद कुछ स्वतंत्रता दिवस अगले साल ही जनवरी में मनाया गया था और ये थी 26 जनवरी 1930। इसी के कारण हमारे जो संविधान के बचे हुए अनुच्छेद थे उन्हें 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। यही उसका मेन कारण था, क्योंकि उससे पहले हम 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते आ रहे थे। गांधी और अंबेडकर के मध्य पूना पैक्ट जो था, पूना पैक्ट का समझौता जो हुआ था, ये हमारा हुआ था 1932 में। ये विकल्प सही हो जाएगा। 1923 में किसके द्वारा स्वराज पार्टी गठित की गई? स्वराज पार्टी का गठन जो किया गया था ये मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास द्वारा किया गया था। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्यों वापस ले लिया? असहयोग आंदोलन जो था 1920 में जो चलाया था गांधी जी ने, उसको वापस लेने का कारण था चौरी चौरा कांड, जिसमें हमारे कुछ उग्रवादी नेताओं ने एक पुलिस स्टेशन में आग लगा करके कई पुलिस वालों को जिंदा जला दिया था। तो ये हो जाएगा ए विकल्प सही। 1922 में हुई थी ये चौरी चौरा कांड, इसलिए 20 के बाद 22 में उन्होंने वापस ले लिया। गांधी जी के द्वारा स्वतंत्रता के लिए संघर्ष के दौरान विरोध के प्रतीक के रूप में किस रसायन का प्रयोग? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। नमक आंदोलन किया था, नमक हमारा होता है सोडियम क्लोराइड, तो ए विकल्प से हो जाएगा, 16 का हो जाएगा ए। भारत में भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो भूदान आंदोलन के जनक थे विनोबा भावे। सी विकल्प सही हो जाएगा 17 का। अगला 18 है, अखिल भारतीय किसान सभा का प्रमुख नेता कौन था जिसके नेतृत्व में जमींदारी उन्मूलन चलाया गया था? तो ये स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। बी विकल्प सही हो जाएगा। एक अनुभवी भारतीय नेता राम मनोहर लोहिया किस विचारधारा से अत्यधिक प्रभावित थे? समाजवादी पार्टी वाले आज भी उनका फोटो लगाए घूमते हैं, इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि वो किसके विचारधारा के समर्थक थे, वो थे समाजवाद के। 19 का हो जाएगा हमारा बी। अगला है बीसवां, अठारह सत्तावन के विद्रोह ने निम्नलिखित में से किस राज्य सीमा को प्रभावित नहीं किया था? किस राज्य सीमा को प्रभावित नहीं किया था? तो ये था हमारा चित्तौड़। ए विकल्प सही हो जाएगा। सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान ने पठानों की पार्टी बनाई थी, उस पार्टी का नाम था खुदाई खिदमतगार। इक्कीस का हो जाएगा हमारा बी। अगला है बाईसवां, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव जिंदा रहेगा? ये लाहौर अधिवेशन में कहा था। बी विकल्प सही हो जाएगा। बाईस का हो जाएगा हमारा, सॉरी नहीं, कराची अधिवेशन में कहा था। डी, डी विकल्प हो जाएगा। बाईस का हो जाएगा हमारा डी।
अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो ये सिपाही विद्रोह जो प्रारंभ हुआ था मेरठ से, डी विकल्प सही हो जाएगा। आमतौर पर किसे लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है? लौह पुरुष हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है, ये विकल्प सही हो जाएगा। किस वर्ष गांधी जी द्वारा भारत छोड़ो का नारा दिया गया था? तो ये 1942 में थी, गया गया था, बी विकल्प सही हो जाएगा। गांधी ने निम्नलिखित में से पोस्ट डेटेड चेक किसे कहा जाता, कहा था? पोस्ट डेटेड चेक उन्होंने कहा था क्रिप्स प्रस्ताव को, तो ये विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? चिपको आंदोलन विजय बहुगुणा नहीं है, सुंदरलाल बहुगुणा थे, तो पहला ही जोड़ा गलत हो जाएगा। बाकी ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो ये विकल्प हो जाएगा गलत। अगला है स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। अट्ठाईस का हो जाएगा डी। उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम का उल्लेख कीजिए जिसने लॉर्ड एस की मणियाची जंक्शन पर हत्या कर दी थी, तो ये थे हमारे बंचीनाथन। अगला हो जाएगा वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी कौन थे जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिनों की भूख हड़ताल के बाद उनकी मृत्यु हो गई थी? तो ये कौन थे? ये हमारे थे जतिन दास। ए विकल्प सही हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में ब्रिटिश सेना द्वारा निर्दोष भारतीयों की सामूहिक हत्या की गई जब वे शांतिपूर्ण सभा कर रहे थे। वह स्थान कौन सा था? ये जलियांवाले कांड की बात कर रहे हैं, जलियांवाला बाग अमृतसर का। सी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो हुआ था ये हुआ था हमारा बॉम्बे में। ये विकल्प सही हो जाएगा। तैंतीस है, किस घटना ने गांधी जी को असहयोग आंदोलन वापस करने के लिए प्रेरित किया? ये वही घटना थी, चौरी चौरा कांड। तैंतीस का हो जाएगा हमारा बी। चिपको आंदोलन निम्नलिखित के साथ जुड़ा है। चिपको आंदोलन किसके साथ जुड़ा है? वृक्षों के साथ, वृक्ष की सुरक्षा के साथ। बी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? जो ये हो जाएगा हमारा पैंतीस का हो जाएगा बी, जयपुर। जयपुर नहीं था। अगला है सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने से पहले गांधी जी ने लॉर्ड इरविन को एक ग्यारह सूत्री मांग पत्र भेजा था, उसमें कौन सी मांग इनमें से सम्मिलित नहीं थी? तो ये मांग जो है इसमें भू राजस्व का पचास प्रतिशत कमी करना ये सम्मिलित थी, रुपया स्टर्लिंग की विनिमय दर कम करना थी, सैन्य और नागरिक प्रशासन के खर्च में पचास प्रतिशत की कमी ये भी थी, लेकिन भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त की माफ़ी के लिए उसमें कोई जिक्र नहीं था। इसका विरोध आज भी होता है। तो इसमें कौन सी पूछ रहा है, कौन सी नहीं थी, कौन सी नहीं थी? तो छत्तीस का हो जाएगा हमारा ए, चार वाली नहीं थी। अठारह सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण, वैसे तो बहुत कारण, लेकिन तत्कालिक कारण जो था सैंतीस का, जो चर्बी लगे कारतूस थे, सुअर और गाय की चर्बी का इस्तेमाल किया था, उसी के कारण हुआ। खिलाफत आंदोलन किसके आसपास हुआ था? तो खिलाफत आंदोलन जो था ये खलीफा की प्रभुता को संरक्षित करना, इसका उद्देश्य था। निम्नलिखित में से कौन से वर्गों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? नहीं लिया, केवल किसानों ने लिया, बाकी ना इनने ना इनने ना इनने, तीनों ने नहीं लिया। एक दो तीन, सी विकल्प सही हो जाएगा, इसका हो जाएगा हमारा सी। अगला है, गांधी जी द्वारा अहमदाबाद के निकट स्थापित आश्रम का नाम बताइए। तो गांधी जी ने कौन सा आश्रम स्थापित किया? साबरमती आश्रम, सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है, गांधी का नमक सत्याग्रह किस आंदोलन का हिस्सा था? नमक सत्याग्रह जो था गांधी जी का, गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में आरंभ किया गया था, जिसका आरंभ दांडी मार्च के नाम से यानी नमक आंदोलन से आरंभ किया गया था। तो ये हो जाएगा हमारा सविनय अवज्ञा आंदोलन, ए विकल्प सही हो जाएगा, इकतालीस का हो जाएगा ए। अगला है, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन किस कारण से वापस ले लिया गया? ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, ये चौरी चौरा कांड बयालीस का हो जाएगा हमारा ए। चौरी चौरा कांड की घटना जो 10 फरवरी 1922 को हुई थी, उसी के कारण इन्होंने वापस ले लिया था। निम्नलिखित में से क्या सही मेल नहीं खाता है? चिपको आंदोलन असल यानी बहुगुणा सही है, नर्मदा बचाओ मेधा पाटेकर सही है, अप्पिको आंदोलन पी हेगड़े सही है। मौन आंदोलन जो था ये केरल में हुआ था और ये इसका बाबा आमटे से, बाबा आमटे ने जो था कुष्ठ रोगों के लिए, कुष्ठ रोगियों के लिए उन्होंने, बाबा आमटे ने कुष्ठ जो व्यक्ति कुष्ठ रोग से पीड़ित थे उनके लिए उन्होंने कार्य किया था। मौन आंदोलन जो था केरल में मौन घाटी में संरक्षित वन को बचाने के लिए चलाया गया था। तो डी वाला ही गलत हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से मुसलमान नेताओं में से कौन मुस्लिम लीग के जनकों में सम्मिलित नहीं था? मोहम्मद अली जिन्ना नहीं थे उसमें, बाकी आगा खां, ढाका के नवाब नसीम, नवाब सलीमुल्लाह और ये मोहसिन उल हक, ये तीनों शामिल थे। तो बी विकल्प चवालीस का सही हो जाएगा। अगला पैंतालीस, इनमें से कौन स्वतंत्रता आंदोलन में नरमपंथी यानी नरम दल के नेता थे? लाल बाल पाल तो गरम दल के थे, तो सी हो जाएगा सुरेंद्रनाथ बनर्जी। अगला हो जाएगा, प्रसिद्ध असहयोग आंदोलन प्रस्ताव को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक विशेष अधिवेशन सितंबर 1920 में स्वीकृति दी गई। ये अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये अधिवेशन जो हुआ था हमारा, ये हुआ था हमारा कोलकाता में। बी विकल्प सही हो जाएगा। इनमें से किस पूर्व राष्ट्रवादी नेता ने इंग्लैंड में कार्य करते हुए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के पक्ष में जनमत को संगठित किया था? तो ये सैंतालीस के थे हमारे दादा भाई नौरोजी। डी विकल्प सही हो जाएगा। भारतीय स्वाधीनता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, भारतीय स्वाधीनता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जो थे वो जे बी कृपलानी थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड के जिम्मेदार जनरल डायर को गोली मारी थी, किसने मारी थी? ये थे हमारे उधम सिंह ने गोली मार करके हत्या कर दी थी उसकी। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना जो की थी किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने। डी विकल्प सही हो जाएगा।